हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel S S C G A to Z पे। और आज हम लोग देखने वाले हैं bihar ssc cgl 2022 का expected cutoff कितना जा सकता है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि आपका जो एग्ज़ाम हुआ है शिफ्ट वन और शिफ्ट टू का, उसमें किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे शिफ्ट वन का, ठीक है। और उससे पहले हम लोग देख लेते हैं आपका जो एग्ज़ाम हो रहा है वो छः सौ मार्क्स का हो रहा है, ठीक है। प्रत्येक क्वेश्चन चार मार्क्स के थे और नेगेटिव मार्किंग वन बाई फोर, यानी कि एक मार्क एक मार्क्स का आपका जो है नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है। और फिफ्टी क्वेश्चंस जनरल स्टडीज़ के थे और फिफ्टी क्वेश्चन जो थे जनरल साइंस और मैथ के, और फिफ्टी क्वेश्चन जो पूछे गए थे लॉजिकल रीजनिंग के, ठीक है। टोटल आपको यहाँ पे एक सौ पचास क्वेश्चन मिले थे और प्रत्येक क्वेश्चन चार मार्क्स का था और दो घंटे पंद्रह मिनट का टाइम दिया गया था, ठीक है। तो दो शिफ्ट में आपका एग्जाम हुआ है आज, शिफ्ट वन और शिफ्ट टू, ठीक है। शिफ्ट वन में जो क्वेश्चंस पूछे गए थे मैथ की अगर मैं बात करूं तो मैथ के क्वेश्चंस फिफ्टी क्वेश्चंस नहीं पूछे जा रहे हैं, पंद्रह से बीस क्वेश्चन मैथ के पूछे गए थे जो कि हार्ड लेवल के थे। शिफ्ट वन की बात करें मैथ हार्ड था, ठीक है। यहीं शिफ्ट टू की अगर मैं बात करूं मैथ का तो इजी पूछा गया था। और रीजनिंग की बात करें तो इजी था शिफ्ट वन में भी और शिफ्ट टू में भी इजी था। और साइंस की बात करें तो मॉडरेट लेवल था शिफ्ट वन में, और शिफ्ट टू में जो था मॉडरेट टू हार्ड था, ठीक है। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो शिफ्ट टू थोड़ा सा हार्ड था। और अटेम्प्ट की बात करें तो शिफ्ट वन में ज़्यादातर कैंडिडेट्स के अटेम्प्ट जो आ रहे थे हंड्रेड, नाइन्टी, वन ज़ीरो फाइव तक जो है अटेम्प्ट कर रहे थे। और कुछ कैंडिडेट कह रहे हैं कि paper leak हो गया, तो paper leak हुआ है और पेपर कैंसिल हो गया, ये भी कमेंट कर रहे हैं लोग। तो देखिए, पेपर अगर निरस्त होगा तो ऑफिशियल नोटिस जारी किया जाएगा, परेशान मत हो। जिनका पेपर कल है वो अपने एग्जाम की तैयारी करें, ठीक है। पेपर अगर निरस्त होगा तो कोई बात नहीं, वो आपको ऑफिशियली जो है जारी कर दिया जाएगा नोटिस। और यहाँ पे देखिए शिफ्ट टू में जो एवरेज अटेम्प्ट बच्चों का आ रहा है एक सौ पंद्रह आ रहा है, एक सौ बीस आ रहा है, किसी किसी का एक सौ पच्चीस तक आ रहा है, ठीक है। तो ये, ये एवरेज अटेम्प्ट है, क्वेश्चंस की बात कर रहे हैं, मार्क्स नहीं है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो शिफ्ट वन का एवरेज अटेम्प्ट जो आ रहा है वो वन ज़ीरो फाइव के आसपास आ रहा है, ठीक है। शिफ्ट वन का एवरेज अटेम्प्ट वन ज़ीरो फाइव और शिफ्ट टू की बात करें तो उसका एवरेज अटेम्प्ट आपका आ रहा है वन ट्वेंटी के आसपास, ठीक है। तो अगर इसका हम मार्क्स में कैलकुलेट करें तो कितना हो जाएगा, ये आपका लगभग हो जाएगा 420 मार्क्स, ठीक है। यहीं पे अगर इसका हम मार्क्स में कैलकुलेट करेंगे तो ये लगभग आपका हो जाएगा 480 मार्क्स, ठीक है। अब देखिए नॉर्मलाइजेशन में जिसका शिफ्ट हार्ड था उसका मार्क्स जो है इंक्रीज होने वाला है, और जिसका जो थोड़ा इजी शिफ्ट था उनका मार्क्स जो है डिक्रीज होगा। तो ये मिडिल में आके कहीं रुकेगा, तो मान के चलिए आपका जो है चार सौ, साढ़े चार सौ के आसपास जो है on an average cut off रहने वाला है। तो अगर मैं बात करूं जनरल कैटेगरी का कितना कट ऑफ जा सकता है, तो ये आपका चार सौ बयालीस plus minus five cut off रहने वाला है, ठीक है, जनरल कैटेगरी का। और यहीं पे अगर मैं बात करूं जनरल कैटेगरी डिसेबल्ड कोटा, ठीक है, जो केवल बिहार स्टेट वालों के लिए होता है, ये आपका होगा तीन सौ बावन प्लस माइनस फाइव मार्क्स का कट ऑफ रहने वाला है डिसेबल्ड कोटा के लिए, जो केवल बिहार राज्य वालों के लिए रिजर्व्ड कोटा है जनरल कैटेगरी में, ठीक है। यहीं पे अगर ओबीसी के मैं कट ऑफ की बात करूं तो ओबीसी का जो कट ऑफ रहने वाला है वो चार सौ सत्ताईस प्लस माइनस फाइव मान के चलिए इतना कट ऑफ रहने का, ठीक है। यहीं पे ओबीसी का जो डिसेबल्ड कोटा है वो ओबीसी कैटेगरी के लिए, जो बिहार स्टेट के ओबीसी कैटेगरी हैं उनके लिए जो कट ऑफ रहने वाला है अप्रॉक्सीमेटली तीन सौ छियालीस प्लस माइनस फाइव रहने वाला है, ठीक है। अब एमबीसी की अगर मैं बात करूं, ठीक है, एमबीसी की कट ऑफ कितनी रह सकती है, तो ये three eighty eight plus minus five, ठीक है, इस साल आपका इतना कट ऑफ रहने वाला है। अब एमबीसी डायरेक्ट एमबीसी जो है डिसेबल्ड कोटा की अगर मैं बात करूं डीक्यू की, तो इसका आपका cut off three thirty eight plus minus five रहने वाला है, ठीक है। एससी कैटेगरी की बात करूं तो एससी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए तीन सौ अड़तीस कट ऑफ रहने वाला है, और एसटी के कैंडिडेट अगर हैं तो टू नाइन्टी वन अगर आपका स्कोर आ रहा है तो बिल्कुल सेफ जोन में है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं, आप क्वालिफाई कर जाएंगे मेंस के लिए, ठीक है। और यहीं पे डब्ल्यू बी सी की अगर मैं कट ऑफ की बात करूं तो W B W B C का कट ऑफ जो रह सकता है three forty six plus minus five रहने वाला आपका कट ऑफ, ठीक है। इतना अगर आप स्कोर कर रहे हैं बिल्कुल सेफ जोन में है, और अगर paper leak हुआ है तो अगर निरस्त भी होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका जो है नया एग्जाम डेट घोषित कर दिया जाएगा। तो बिल्कुल परेशान ना हो, अपने एग्जाम की तैयारी करते रहें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you.